Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal Popli and इस Video से हम शुरू करने जा रहे हैं टाइप्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। ओके, मैंने आपको बताया किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में एक पर्टिकुलर क्राइटेरिया फॉर्म किया जाता है चार्ट बनाने का, स्ट्रक्चर फॉर्म करने का, राइट? तो वो दो तरीके से हो सकते हैं, वो होते हैं फॉर्मल या फिर इनफॉर्मल वे में। अब ये क्या है, ये कहाँ से शुरू हो गया मैम, ये क्या है, कैसे शुरू हुआ, क्या है, सबका आंसर मिलेगा आहिस्ता आहिस्ता। अभी तक हम पढ़ रहे थे ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर के बारे में, जिसमें हमने दो टाइप्स देखे थे, डिविजनल एंड फंक्शनल। उसके बाद ये समझ में आया कि ऑर्गेनाइजेशन में सिर्फ एक तरह का तो स्ट्रक्चर नहीं बनता है, मतलब सिर्फ फॉर्मल तरीके का तो स्ट्रक्चर नहीं बनता है। फॉर्मल में तो हमने पढ़ लिया डिविजनल और फंक्शनल, लेकिन इनफॉर्मल तरीके का भी तो स्ट्रक्चर बनता है ना। जब आप ऑर्गेनाइजेशन में जाते हो, लोगों के साथ कनेक्शन फॉर्म करते हो, तो ये फॉर्मल रिलेशनशिप नहीं है, this is an informal relationship. So उसके बेसिस पे भी हमने एक ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बनाया है, ऑर्गेनाइजेशन बनाई है, जो कि कहलाई जाती है हमारी इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन। तो यहाँ हम पहले फॉर्मल के बारे में बात करेंगे, फिर हम इनफॉर्मल के बारे में बात करेंगे और फिर हम इनके डिफरेंसेस के बारे में बात करेंगे। But ma'am again the question is what is a formal organisation, क्या है ये? बेटा मैं समझाती हूँ आपको ये क्या है। देखिए, जब एक ऑर्गेनाइजेशन बनती है उसमें सबसे ऊपर आते हैं एक बॉस। ये हैं हमारे सुप्रीम बॉस जो सारे ऑर्डर देता है, बिग बॉस, ठीक है। इसके आगे यहाँ पे इन्होंने अपने अंडर रखे हैं दो मैनेजर्स जो करेंगे क्या, मैनेज। फिर उसके आगे आते हैं और चार सब मैनेजर्स जो करते हैं इनके नीचे मैनेजमेंट। अगेन यहाँ पे भी चार आते हैं, ठीक है। फिर इनके नीचे आते हैं एम्प्लॉयज, ठीक है। तो इस तरह से ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रक्चर बनती है। ये मेजर ऑर्डर्स देते हैं, किसको ऑर्डर, ऑर्डर देंगे ये, इनको ऑर्डर देंगे। ये ऑर्डर देते हैं फिर किनको, इनको। ये ऑर्डर देते हैं फिर किनको, इनको। तो ऑर्डर का सिलसिला कैसे चलता है? कुछ ऐसे चलता है, बिल्कुल मैम ऐसे ही चलता है। और जब ये काम कंप्लीट कर लेते हैं तो ये किसको बताते होंगे? ये बताते होंगे इनको। ये काम कंप्लीट करने पे किसको बताते होंगे? इनको। ये काम करने पे किसको बताते होंगे? इनको।
तो ये सिलसिला किस तरह से चलता है रिपोर्टिंग का, इस तरह से। तो ऑर्डर्स कुछ इस तरह से मिलते हैं और रिपोर्टिंग कुछ इस तरह से चलती है। पर ये पूरा ही सिस्टम किस लिए फॉर्म किया गया है? ये पूरा सिस्टम फॉर्म किया गया है ताकि ऑर्गेनाइजेशन के काम अच्छे से चले, ढंग से चले, तरीके से चले। बट बट वापस से स्लाइड पे आते हैं, उसके बाद बट का देखते हैं। ये बोलते हैं when the managers are carrying on organising process, then as a result of organising process an organizational structure is created. ये बोलते हैं कि भैया जब मैनेजर्स Organising कर रहा होता है, जो कि ये चैप्टर है और जो कि मैनेजमेंट का एक फंक्शन भी है, तो उसके कारण ऑर्गेनाइजेशन में एक स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाता है जिससे सारे काम का फॉलो अप लिया जाता है, सारे काम उसी से रिपोर्ट और ऑर्डर किए जाते हैं। तो ऐसे सिनेरियो में जो भी स्ट्रक्चर फॉर्म होता है पूरी वर्किंग को एफिशिएंट बनाने के लिए, रिसोर्सेज को अच्छे से इस्तेमाल करने के लिए, उससे हम बोलते हैं formal organisation. मैम बहुत ज़्यादा घुमा दिया आपने यहाँ पे, लेमन्स लैंग्वेज में समझाओ ना। तो बेटा लेमन्स लैंग्वेज में और कुछ मतलब नहीं है इसका, सिंपल सा ये मतलब है कि ऑर्गेनाइजेशन में एक स्ट्रक्चर फॉर्म होती है ताकि ऊपर वाले बॉस को सोचना ना पड़े मुझे ऑर्डर किसको देना है, और नीचे वाले इंसान को सोचना ना पड़े कि मुझे रिपोर्टिंग किसको करनी है। तो वो ऑर्डर देने का सिलसिला, रिपोर्टिंग करने का सिलसिला जो ये फॉर्म होता है एक स्ट्रक्चर के द्वारा, उसे हम बोलते हैं formal organisation. ये फॉर्मल वर्ड क्यों ऐड हुआ है सामने, उसका कारण ये है कि फॉर्मल का मतलब होता है एक सिस्टमैटिक तरीके से जो फॉर्म किया जाता है, जिसे ऑर्गेनाइजेशन वाकई में मानती है, प्रॉपरली ड्राफ्ट करती है, फॉर्मली देखती है, उसलिए हमने इसे बोला है formal organisation. This type of structure is known as formal organisation. ठीक है, समझ गए। Formal organisation structure clearly spells out the job to be performed by each individual. जो हमारा formal organisation होता है, स्ट्रक्चर होता है, वो हर एक इंसान को बताता है कि बेटा तुम्हें क्या काम करना है, तुम्हें क्या काम करना है, तुम्हें क्या काम करना है। मतलब हर किसी के जॉब पोजीशन के बारे में उन्हें बताया जाएगा, वो किस लेवल पे स्टैंड करते हैं उसके बारे में उन्हें बताया जाएगा। जो ऐसे एक बनता है ना हमारा ट्रायंगुलर, वो यहाँ पे सबको पता चल जाता है कि हम किस लेवल पे स्टैंड करते हैं, हमारा क्या काम है।
उनकी अथॉरिटी, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी सब कुछ पता चल जाती है। हमें ऑर्डर कौन दे सकता है, किसकी अथॉरिटी है हमें ऑर्डर देने की, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके लिए बनती है, वो सब इसके थ्रू पता चल जाता है। This structure is created intentionally by the managers for achievement of organizational goals. ये बोलते हैं ये स्ट्रक्चर जानबूझ के बनाया जाता है। किसके द्वारा बनाया जाता है? मैनेजर्स के द्वारा बनाया जाता है। क्यों बनाया जाता है? ताकि ऑर्गेनाइजेशन में काम एक सिस्टमैटिक तरीके से हो। मैम ऐसे कैसे हो पाएगा? बेटा ये ऐसे हो पाएगा कि मैनेजर्स ने फॉर्म कर दिया है कि तुम इस लेवल पे आते हो, तुम इस लेवल पे आते हो, तुम इन वालों को ऑर्डर दे सकते हो, तुम इन लोगों को रिपोर्ट करोगे, तुम इन लोगों को रिपोर्ट करोगे, तुम इन्हें ऑर्डर दे सकते हो। तो हर किसी को अपना जॉब पोजीशन पता है, हर किसी को अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी सब पता है। अब काम करने के बाद मैं इधर उधर घूमती नहीं रहूँगी, मैं जाके डायरेक्टली रिपोर्ट करूँगी उस इंसान को जिसने मुझे वो काम दिया होगा। और इस पर्टिकुलर पोजिशन में मैं देख सकती हूँ कि मैं कहाँ स्टैंड करती हूँ, क्या मैं इस लेवल पर आती हूँ या मैं इस लेवल पर आती हूँ या मैं इस लेवल पे आती हूँ। तो हर एक चीज़ क्लियर हो जाती है formal organisation स्ट्रक्चर से। और ये फॉर्म किसके द्वारा किया जाता है? मैनेजर द्वारा किया जाता है। So formal organisation is nothing just the organisational structure जो कि क्रिएट किया जाता है ताकि ऑफिस की फंक्शनिंग बहुत अच्छे तरीके से चले, बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से चले, हर एक चीज़ बहुत ढंग से हो, कहीं पे भी कंफ्यूजन वाला सिनेरियो नहीं हो। और अच्छे से ये कॉन्सेप्ट तब आपको समझ में आएगी जब आप इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे, बट उसको पढ़ने में भी थोड़ा सा टाइम है क्योंकि पहले हम फॉर्मल के फीचर्स, एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस सब पढ़ेंगे, उसके बाद हम इनफॉर्मल पे जाएंगे। विद that हम लास्टली फॉर्मल और इनफॉर्मल के वो डिफरेंस भी देखेंगे जिससे हमें पिक्चर और ज़्यादा क्लियर होगी। सो, ये बहुत ही प्रिसाइज वे में मैंने आपको formal organisation की इंट्रोडक्शन दी है। अभी इसके फीचर्स और एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस आना बाकी हैं जो कि हमारी फ्यूचर्स वीडियोस में आने वाले हैं। ये इंडिविजुअली इसलिए बनाया जा रहा है ताकि आपको एक आइडिया लेना हो कि formal organisation क्या होता है, तो आप फट से दो चार मिनट के अंदर अंदर ये आइडिया ले लें। नाउ आई होप आपको ये पूरी कॉन्सेप्ट समझ में आई होगी और ज़्यादा क्लियर होगी इनफॉर्मल के टाइम पे। So wait till then and thank you so much for watching our videos.